फुले शिक्षण प्रसारक मंडल संचालित शांतिनिकेतन पाठशाला सातारा परिसर औरंगाबाद में मैं अध्यापक Abhang Prakash, subject Hindi, standard six, lecture three, topic name पाठ तीसरा उपहार। आगे सुनो और दोहराओ। पाठ तीसरा उपहार। प्रस्तुत कहानी में बताया गया है कि लक्ष्य के प्रति के लिए रुचि और लगन आवश्यक है। आगे देखिए, देखो यहाँ पर हमें एक चित्र दिखाई दे रहा है। एक लड़का एक पेड़ के नीचे बैठा हुआ है और उसके सामने एक परी परी है। परी उस लड़के से कुछ कह रही है। ये जो लड़का है उसका नाम है ऋत्विक। इस लड़के का नाम ऋत्विक है। देखिए यहाँ पर एक गांव में ऋत्विक नाम का ईमानदार लड़का रहता था। तो यह है वह लड़का जिसका नाम है ऋत्विक। ये ऋत्विक बहुत गरीब था। ऋत्विक बहुत गरीब था। इसके बारे में मैं तुम्हें जानकारी देता हूँ। गांव के पास पुस्तक मेला लगा था। ऋत्विक ने अपने माँ से कहा, मैं भी पुस्तक मेला देखने जाऊंगा। ऋत्विक ने माँ से कहा। उसकी माँ बोली, देखो घर में कोई बड़ा नहीं है, तुम अकेले कैसे जाओगे इतने दूर? माँ ने उससे कहा। ऋत्विक ने माँ ने कहा, बेटा मेला देखने की जिद छोड़ दो, चलो दूध पी लो। अपनी माँ की बात सुनकर ऋत्विक उदास हो गया और एक पेड़ के नीचे वह जा बैठा। अचानक ऋत्विक की दृष्टि दूर पेड़ों के पीछे गई, जहाँ बहुत तेज रोशनी थी। वह उठकर वहां गया। ऋत्विक वहाँ सुनहरे पंख वाली एक परी खड़ी थी। ऋत्विक ने हैरान होकर उस परी से पूछा, तुम कौन हो? ऋत्विक ने पूछा उस परी से, तुम कौन हो? वह बोली, मैं परी हूँ, लेकिन तुम यहाँ उदास क्यों बैठे हो? परी ने ऋत्विक से यह कहा। परी का प्रश्न सुनकर ऋत्विक की आंखों में आंसू आ गए। वह बोला, मैं अपने दोस्तों के साथ पुस्तक मेला देखना और पुस्तकें खरीदना चाहता हूँ। यह कहकर ऋत्विक खामोश हो गया। तब ये जो परी है, परी ऋत्विक से बोली, इसमें दुख की क्या बात है? यह समझ लो तुम्हारी मदद करने के लिए ही मैं आई हूँ।
ऐसा मैं तभी करूँगी जब तुम मेरी परीक्षा में उत्तीर्ण हो जाओगे। यहाँ पर चित्र में हमें दिखाई दे रहा है, परी जो है, परी ऋत्विक से यह बातें कर रही है। फिर ऋत्विक ने कहा, कौन सी परीक्षा है? ऋत्विक ने पूछा। परी ने कहा, बता दिया तो परीक्षा कैसी? ठीक है। ऐसा कहकर ऋत्विक वहाँ से चला गया। अभी वह कुछ दूर ही गया था कि उसे रास्ते में गिरी हुई एक पोटली मिली। आगे देखिए, ये ऋत्विक है, उसके हाथ में एक पोटली हमें दिखाई दे रही है। ऋत्विक को रास्ते में गिरी हुई एक पोटली मिली। ऋत्विक को यह विश्वास हो गया कि लाल रंग की इस मखमली पोटली में कोई कीमती चीज होगी। ऋत्विक को विश्वास हो गया। उसने उसे खोलना चाहा। फिर ऋत्विक सोचने लगा, जब यह मेरी नहीं है तो इसे खोलने का मुझे हक नहीं है। ऋत्विक ने पोटली नहीं खोली। तभी किसी की आवाज उसके कानों में पड़ी, बेटा मेरी पोटली गिर गई है रास्ते में, क्या तुमने देखी है? ऋत्विक ने पूछा, किस रंग की थी? देखिए, यहाँ पर जो आदमी है वह आदमी ऋत्विक से बातें करते हुए हमें यहाँ पर चित्र में नजर आ रहा है। वह एक राहगीर है, वह एक राहगीर है। लाल रंग की थी, राहगीर ने बताया। और कोई पहचान बताओ, ऋत्विक ने राहगीर से कहा। उस पर एक परी का सुनहरे रंग में चित्र बना है, राहगीर का जवाब था। ऋत्विक ने अपनी थैली से जब वह पोटली निकाली तो उस पर छपा परी का चित्र चमकने लगा। ऋत्विक ने वह पोटली राहगीर को दे दी। लेकिन देखिए, जब ऋत्विक को यह पोटली रास्ते में मिल गई थी, वह पोटली रास्ते पर गिरी हुई थी। ऋत्विक ने वह पोटली अपने पास अपने हाथ में ली, लेकिन ऋत्विक ने वह पोटली नहीं खोली, क्योंकि वह पोटली उस उसकी नहीं थी। उसे रास्ते में वह पोटली मिल गई थी। सुबह उठकर वह वह पहुंचा जहां उसे परी मिली थी।
देखा तो वह कोई नहीं था, वह बैठ गया। उसकी आंखों के सामने वही लाल रंग की पोटली दिखाई देने लगी। तभी तेज प्रकाश फैला। सामने परी खड़ी थी। परी के दोनों हाथ पीछे थे। परी ने पूछा, कैसे हो? ठीक हूँ, ऋत्विक ने जवाब दिया। तभी परी ने कहा, अपनी आंखें बंद करो, मैं तुम्हें इनाम दूंगी। किस बात का? ऋत्विक ने परी से कहा। परी ने कहा, तुम उत्तीर्ण हो गई इसलिए। परी बोली। परी की बात ऋत्विक की समझ में नहीं आ रही थी। उसने आंखें बंद कर ली। परी ने उसके हाथों में एक मखमली थैली पकड़ा दी। ऋत्विक ने देखा तो हैरान रह गया। यह तो वही पोटली थी जो उसने राहगीर को दी थी। परी ने कहा, कल मैंने ही तुम्हारी ईमानदारी की परीक्षा ली थी। वह राहगीर भी मैं ही थी, इसलिए मैं तुम्हें यह इनाम दे रही हूँ। परी ने ऋत्विक को समझाया, ईमानदार व्यक्ति के जीवन में किसी वस्तु की कमी नहीं होती। जाओ, अब तुम्हें मनचाही वस्तु मिलेगी। ऐसा परी ने ऋत्विक से यहाँ पर कहा। ऋत्विक के पास शब्द नहीं थे जिनसे वह परी को धन्यवाद देता। खुशी से उसकी आंखें भर आई। लाल मखमली पोटली ऋत्विक ने अपनी माँ को दी। उसकी समझ में यह नहीं आया कि उसका बेटा उसे क्या दे रहा है। आगे देखिए, यहाँ पर हमें एक चित्र दिखाई दे रहा है। पहले चित्र में एक लड़का एक लड़की, उनके पास किताबें हैं और किताबों को वह अच्छी तरह से रख रहे हैं। दूसरे चित्र में ये जो ऋत्विक है, ऋत्विक ऋत्विक सोया हुआ यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है और किताबें जो है उससे कुछ बात कर रहे हैं, ऐसा हमें इस चित्र में दिखाई दे रहा है। तो देखिए, जब माँ वह पोटली खोलने लगी तब पोटली कई गुना बड़ी हो गई। ऋत्विक ने माँ को पोटली दी, माँ पोटली खोलने लगी तो पोटली जो है वह जो थैली है वह कई गुना बड़ी हो गई और उसमें से सुंदर सुंदर पुस्तकें बाहर निकल आई। पुस्तकों का ढेर देखकर माँ चकित रह गई।
माँ के पूछने पर ऋत्विक ने सब कुछ बता दिया। अब ऋत्विक ने मित्रों के लिए अपनी बहन कृतिका की सहायता से पुस्तकालय खोला। ये जो लड़की है चित्र में दिखाई दे रही है वह कृतिका है और वह लड़की ऋत्विक की बहन है। अब ऋत्विक ने मित्रों के लिए अपनी बहन कृतिका की सहायता से पुस्तकालय खोला। पुस्तकालय यानी कि लाइब्रेरी, ग्रंथालय कहते हैं हम उसे। वहाँ सभी बच्चे आकर अपनी मनपसंद पुस्तकें पढ़ने लगे। उनको पूरा गांव पुस्तक मित्र के नाम से जानने लगा। किसे? ऋत्विक को और कृतिका को। ऋत्विक ने पुस्तकालय को ही अपने जीवन का ध्येय बना लिया। उसका सारा समय पुस्तकों के बीच बीतने लगा। एक दिन पुस्तक पढ़ते पढ़ते ऋत्विक की आंख लग गई। देखता क्या है कि पुस्तकें उससे बातें करने लगी। यहाँ पर हमें चित्र में दिखाई दे रहा है। उससे एक पुस्तक ने पूछा, ऋत्विक, अगर तुम अपने जीवन में बड़े आदमी बनोगे तो क्या तुम हमारा साथ छोड़ दोगे, हमें भूल जाओगे? ऋत्विक ने कहा, नहीं नहीं, अब तो तुम ही मेरी साथी हो, मित्र हो। तभी किसी ने दरवाजे की घंटी बजाई और ऋत्विक की नींद टूटी। जगने पर देर तक सोचता रहा कि आगे चलकर वह बड़ा सा पुस्तक भंडार खोलेगा। तो देखिए बच्चों, ऋत्विक जो था, ऋत्विक एक गांव में रहने वाला लड़का था। वह बहुत ईमानदार था। एक परी ने एक यात्री के रूप में उसकी ईमानदारी की परीक्षा ली। परीक्षा में उत्तीर्ण होने पर परी ने ऋत्विक को अनेक सुंदर सुंदर पुस्तकें पुरस्कार के रूप में दे दिए। ईमानदारी एक अच्छा गुण है और इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है। आगे देखिए, यहाँ पर पाठ में आए शब्दार्थ रोशनी प्रकाश, मखमली रेशमी, हैरान चकित, पोटली छोटी गठरी, दृष्टि नज़र, राहगीर यात्री, तेज प्रखर, मुहावरे और उसका अर्थ। आंखें भर आना, आंखों में आंसू आना, तय करना निश्चय करना, आंख लगना नींद आ जाना, चकित होना आश्चर्य करना। आगे देखिए, यहाँ पर हमारा जो पाठ क्रमांक तीन था, उपहार, यह समाप्त होता है। Thank you. Next lecture lecture four, topic name joker, यह चौथा पाठ है, इसका हम अध्ययन नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। Thank you.